तो उम्मीद करता हूं आप सबको मेरी स्क्रीन दिख रही होगी। सो, जैसा कि मैंने अभी बताया था, पार्ट टाइम food business होता क्या है। पार्ट टाइम food business होते हैं तीन चार तरह के। एक होता है जहां आपको 24 घंटे या 12 घंटे काम नहीं करना पड़ता है, जहां लिमिटेड आवर्स होते हैं। या तो आप सुबह के तीन घंटे काम करते हैं, या आप शाम में एक घंटा काम करते हैं, रात के दो घंटे काम करते हैं, ऐसा कोई टाइम का लिमिटेशन होता है आपके पास। दूसरी अपॉर्चुनिटी होती है जहां पर आप पूरे साल नहीं काम करते, सीजन के बेसिस पे काम करते हैं। अगर सीजन है तो वो पंद्रह दिन, एक महीना, जो भी सीजन है उसमें थोड़ी मेहनत कर ली, थोड़ा स्ट्रेच कर लिया, थोड़ा सा एडजस्ट करके दोनों संभाल लिया, अपना जॉब, Business और ये नया Business, और एक अच्छी कमाई कर ली हमने पूरे साल के लिए। बहुत सारे ऐसे बिजनेसेस हैं, मैं उनके बारे में बात करूंगा आगे। कुछ है जहां पर आप लिमिटेड सर्विस की बात करते हैं। लिमिटेड सर्विस और उसके नीचे की जो category है सेमी प्रोसेस्ड या आरटीसी, आरटीई। आरटीसी क्या होता है? Ready to cook. RTE क्या होता है? Ready to eat. Last के तीन साल में स्पेशली आफ्टर कोविड, ये जो दो category है ready to cook and ready to eat, ये बहुत ज्यादा तेजी से बढ़ी है। और इसके बढ़ने का एक कारण है कि यहां पर हम लोग अब बात करने लगे हैं तीन महीने शेल्फ लाइफ की, छह महीने शेल्फ लाइफ की। अगर आप तीन महीने की शेल्फ लाइफ दे सकते हैं किसी चीज को जो वैक्यूम पैक की हुई है या जो आपने अलग हर्मिट तरीके से पैक की हुई है, तो उसको आप प्रैक्टिकली पूरे इंडिया में कहीं भी बेच सकते हैं। आप कहां पर बैठे हैं, आप किस शहर में हैं, किस गांव में हैं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर आपके प्रोडक्ट में दम है, अगर आपके प्रोडक्ट में टेस्ट है, तो ये आरटीसी आरटीई category ऐसी है जिससे आप पूरे इंडिया में Business कर सकते हैं। करेक्ट। सो ये होते हैं अलग-अलग टाइप के food businesses जो पार्ट टाइम होते हैं। अभी ये जो food business part time है, इनको मैं बोलचाल की भाषा में, ये तो हमारा इंडस्ट्री क्लासिफिकेशन हुआ कि इंडस्ट्री किस तरीके से देखती है पार्ट टाइम अपॉर्चुनिटी को।
Tomato.
Senthil जी, आप अगर म्यूट कर लेंगे तो बाकी सब लोग आवाज अच्छी तरह से सुन पाएंगे। ये जो इंडस्ट्री क्लासिफिकेशन है, इसको हमने कन्वर्ट किया है हमारी बोलचाल की भाषा में, ताकि हमें समझने में आसानी हो, ताकि हमें इसका स्कोप सोचने में आसानी हो। बोलचाल की भाषा में मैं क्या कहता हूं, पहली अपॉर्चुनिटी है make now sell now. For example, let's say मैं ब्रेकफास्ट Business कर रहा हूं, इडली बना रहा हूं, मेरी कोई दुकान नहीं है, मेरी कोई शॉप नहीं है, कोई Restaurant नहीं है, कोई जोमैटो स्विगी वगैरह कुछ भी नहीं किया हुआ है मैंने। एक जगह है जहां मैं देखता हूं कि रोज सुबह ऑफिस जाने के लिए लोग बस के लिए वेट करते हैं वहां पे, या एक रेसिडेंशियल कॉलोनी है जिसके नीचे काफी सारे लोग रहते हैं और वहां से या तो स्कूल के लिए बच्चे सुबह निकलते हैं, ऑफिस के लिए लोग निकलते हैं घर से। मैंने ब्रेकफास्ट का Business शुरू किया इडली का।
अब ये जो इडली का Business है ये Make Now Sell Now की category में आता है, क्योंकि मैं जब बना रहा हूं उसको उसी समय बेच रहा हूं। मैं इडली सुबह बना करके रात को नहीं बेच सकता। प्रैक्टिकली ऐसे सारे Business जहां आप कस्टमर के ऑर्डर पे तुरंत बना करके उसको सर्व कर रहे हैं, वो आपका Make Now Sell Now की category में आता है। Senthil, this program will be in both Hindi and English. Uh, looking at the participants, I think uh, थोड़ा हिंदी थोड़ा इंग्लिश दोनों चलेगा। अगर हिंदी समझने में दिक्कत है तो आप वेबिनार से बाहर जा सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे दोनों भाषा यूज होगी। दूसरी category है where we are saying make now sell today. इसमें कौन सा Business है? इडली का ही एग्जाम्पल कैरी फॉरवर्ड करते हैं, इडली को ही थोड़ा और डिटेल में समझते हैं। इडली बनाने के लिए हमें क्या चाहिए? बैटर चाहिए। ये जो बैटर है इसका भी तो Business हो सकता है ना, ये भी एक Business है। आप मॉल में जाते हैं, आप देखते हैं बाहर में एक आदमी है जो इडली का बैटर बना रहा है, उसका प्रीमिक्स बना करके बेच रहा है। शाम के समय में वड़ा का, पकौड़े का बैटर बन के बिकता है। सो, ये जो Business है जहां पर मैं प्रीमिक्स की बात कर रहा हूं, जहां पर मैं बैटर की बात कर रहा हूं, ये ऐसा Business है जो मैं या तो रात में बना लिया और पूरे दिन बेच रहा हूं, या सुबह सुबह मैंने पूरा पैक बना लिया पूरे दिन इसको बेच रहा हूं, या पूरे दिन मैंने घर पे बनाया और शाम को जो मेरा फिक्स क्लाइंटेल है वहां पे जाकर के मैंने 50 पैकेट 100 पैकेट अलग-अलग घरों में डिलीवरी कर दी। ये वो Business है जहां पर आप हैंड टू हैंड सब कुछ नहीं कर रहे। ऐसा नहीं है कि आपके सामने कस्टमर खड़ा है, उसने ऑर्डर दिया और आपने बना करके उसको कुछ दिया। ये ऐसा है जहां पे ऑर्डर आपको फोन पे आता है, ऑर्डर आपको व्हाट्सएप के ऊपर आता है, ऑर्डर आपको ऐप के ऊपर आता है या आपकी वेबसाइट के ऊपर आता है। आप क्या करते हो, उसके हिसाब से पूरी तैयारी करते हैं, सारा सामान बनाते हैं और उसको दिन के अंत में या जो भी हमारा प्री डिफाइंड टाइम है वो बेचते हैं। जो टिफिन Business है ये भी उसी के अंदर आता है। टिफिन का ऑर्डर आपको एक समय में आता है, पूरे दिन में किसी भी समय आपको टिफिन का ऑर्डर आ सकता है। आपको डिलीवर करना होता है लंच के समय, दो दिन के 1 बजे या 12 बजे जो भी टाइम है, या आप डिलीवर करते हैं शाम में 8 बजे 9 बजे जो भी डिनर टाइम है। सो, ये आपका है, आप दिन में किसी भी समय बनाइए, आपको उसको आज बेचना है। शेल्फ लाइफ की बात नहीं कर सकते हम लोग यहाँ पे, क्योंकि आज के आज हमें पूरा स्टॉक खाली करना है। क्यों शेल्फ लाइफ पे बार-बार बात कर रहा हूं मैं? उसका कारण है क्योंकि जैसे ही शेल्फ लाइफ वर्ड ऐड होता है आपके प्रोडक्ट में, उसके बाद कॉम्प्लिकेशन बढ़ जाती है। उसके बाद कई सारी और चीजों का ध्यान रखना पड़ता है जिसके बारे में हम लोग अभी देखेंगे।
थर्ड category है जो मेक टुडे सेल लेटर है। अभी इडली में ही इसका एग्जाम्पल देखते हैं, इडली के अंदर इसका एग्जाम्पल क्या हो सकता है। इसका एग्जाम्पल हो सकता है वो जो पूरी चटनी होती है वो, जो गन पाउडर होता है वो। गन पाउडर मुझे जरूरी नहीं है कि मैं अभी बनाऊं और अभी बेचूं। अगर उसके रसम का ड्राई पाउडर मैंने कुछ बनाया है, सांबर के लिए ड्राई मसाला मैंने कुछ बनाया है, तो वो तो ड्राई मसाला है, वो मैं घर में एक दिन सुबह से शाम तक मैंने मेहनत की, मैंने 100 किलो मसाला बना लिया, उसके 50-50 ग्राम के पैकेट्स तैयार कर दिए। अब ये जो पैकेट्स हैं ये मैं पूरे महीने बेच सकता हूं, मुझे किसी भी दूसरे दिन प्रोडक्शन की जरूरत नहीं है। तो इस तरह का जो Business है ये आ गया हमारा मेक टुडे सेल लेटर वाले कॉन्सेप्ट में। सो प्रैक्टिकली आप छोटे लेवल पे फूड प्रोसेसिंग कर रहे हैं, आप एक तरीके से ई कॉमर्स सेलर हैं, पर उन इंडस्ट्री जार्गन्स की तरफ नहीं जाते हैं, नॉर्मल तरीके से समझते हैं ये Business है क्या। सो I am sure ये अभी हमारे को क्लियर हो गया कि मेक नाउ सेल नाउ क्या है, मेक नाउ सेल टुडे क्या है, मेक टुडे सेल लेटर क्या है। अगर ये कॉन्सेप्ट आपको क्लियर है then type clear in the chat box so that मुझे पता चले कि ये अभी तक जितनी बातें की हमने ये हमारे को क्लैरिटी है और अब हम इसके डिटेल में जा सकते हैं। सो, अगर आपके पास ये, ये क्लियर है तो just give me clear in the chat box, then we will proceed further. Great. So आगे बढ़ते हैं। अभी ये जो मेक नाउ सेल नाउ वाली category है इसके अंदर क्या आता है? पहले तो हम लोग बात करते हैं कि इसके business ideas कौन से हैं। देखते हैं कुछ बिजनेसेस जो मेक नाउ सेल नाउ वाली category के अंदर है। गर्मियों का मौसम है, सबसे पहला और सबसे बड़ा Business इस category का है आज के डेट में बर्फ का गोला, आइस गोला। अगर आप वेस्टर्न पार्ट ऑफ इंडिया में हैं, गुजरात में, महाराष्ट्र में, राजस्थान में, दिल्ली में, तो आपने देखा होगा कई सारे स्टॉल्स खुल गए हैं जो बर्फ का गोला बना के बेच रहे हैं। पूरे दिन काम नहीं करते ये लोग, पूरे साल काम नहीं करते, सिर्फ 3 से 4 घंटे काम करते हैं। रात में साढ़े सात आठ बजे इनका Business शुरू होता है, इलेवन थर्टी ट्वेल्व ओ क्लॉक खत्म हो जाता है। ये 4 घंटे के Business में कभी आपने सोचा है कि इनका टोटल रेवेन्यू पर डे का कितना होता है? इनका पर डे का रेवेन्यू 90% Restaurant से ज्यादा होता है एक दिन का। अगर मैं बात करूं, आपका एवरेज Business है गोले का, एवरेज Business है, कोई बहुत ज्यादा टेस्ट आप नहीं दे रहे, बहुत ज्यादा भीड़ आपके यहाँ नहीं लग रही, कस्टमर की मारामारी आपके यहाँ नहीं हो रही है, तो भी दिन के 4 घंटे में आपका काउंटर 8 से 10 हजार रुपए का होता है। और ये 3 महीने का Business है।
अभी हम लोग मई में है, अप्रैल में ये Business शुरू हुआ, अप्रैल मई जून सिर्फ तीन महीने का Business है। जैसे ही बारिश शुरू होगी ये Business खत्म हो गया। इस Business में ऐसे ऐसे लोग हैं, बॉम्बे के अंदर देखा जाए तो ऐसे ऐसे गोले वाले हैं, चार घंटे के अंदर एक लाख का काउंटर होता है उनका। उस लेवल पे नहीं जाते हैं, बेसिक से देखते हैं। बेसिक लेवल पे हमें चाहिए क्या इस Business के लिए? एक गोले का सेटअप चाहिए, आइस क्रश करने वाली मशीन चाहिए, सिरप्स चाहिए, थोड़ा प्लेट चाहिए, थोड़ा डेकोरेशन चाहिए, dry fruits, you know, condensed milk, that's it. उसके अलावा कुछ भी नहीं चाहिए। बहुत कम खर्च में, बहुत कम सेटअप के साथ आपकी क्रिएटिविटी से ये Business चालू हो सकता है और इस तीन महीने में सबसे ज्यादा रिटर्न देके जाता है ये Business. अगर गुजरात महाराष्ट्र की बात करें तो बारिश के मौसम में वड़ा अगेन एक ऐसा Business है जो सिर्फ तीन महीने चलता है, लेकिन आपको पूरा रिटर्न दे के जाता है। और तीन महीने भी पूरे दिन नहीं चलता, सिर्फ चलता है वो शाम के तीन घंटे। इवनिंग स्नैक्स का Business इनफैक्ट मैंने इंडिया में हर जगह देखा है, हर जगह शाम के दो घंटे, शाम के तीन घंटे ही चलता है और उसकी कमाई, उसका रेवेन्यू किसी भी Restaurant से कम नहीं होता है। हैदराबाद की बात करें तो आलू बोंडा देख लो आप, शाम में जितना बिकता है, एक अच्छा Restaurant उतना Business नहीं कर पाता है। अगर आपके शहर में ऐसे पार्क्स हैं, अगर आपके शहर में ऐसे जगह हैं जहाँ लोग मॉर्निंग वॉक के लिए जाते हैं, जहाँ लोग सुबह घूमने के लिए जाते हैं, एक्सरसाइज करने के लिए जाते हैं, योगा करने के लिए जाते हैं, सुबह के दो घंटे fresh soup, hot soup, fresh juice, juice बेचने वाले शायद होंगे वहाँ पे ऑलरेडी, क्योंकि जहाँ कहीं भी इतने लोग जा रहे हैं वॉक करने के लिए, जहाँ कहीं भी इतने लोग हैं, कोई ना कोई जूस वाला ऑलरेडी होगा वहाँ पे। थोड़ा हट के सोचिए, सूप के बारे में सोचिए। कुछ नहीं, दस रुपए कप, बीस रुपए का कप, इस टाइप के प्राइस पॉइंट पे डील कीजिए। आप सौ रुपए का सूप मत दीजिए, आप पाउडर से सूप मत बनाइए, फ्रेश सूप बनाइए। फ्रेश सूप दस रुपए का कप, बीस रुपए का कप, दो तीन अलग अलग वैरायटी रखिए एंड दैट्स इट. दो घंटे पाँच हजार का डेली का Business करके आएँगे आप, सिर्फ दो घंटे। आपको करना क्या है, थोड़ा सा शरीर को कष्ट देना है, सुबह तीन बजे उठना है, तीन बजे उठ करके एक घंटे तैयारी करनी है घर में, उस जगह पे पहुँचना है। उस जगह पे पहुँचने के बाद सारा का सारा सेटअप आपका बहुत कॉम्पैक्ट हो सकता है, बहुत कॉम्पैक्ट सेटअप के साथ काम कर सकते हैं आप। दो घंटे काम कीजिए, खत्म। फिर दिन में जो आपका रेगुलर काम है वो कीजिए, रात में थोड़ा जल्दी सो जाइए। अब कमाना है तो थोड़ी मेहनत तो करनी पड़ेगी। ये है फ्रेश सूप, हेल्थ ड्रिंक या इस तरह की कोई भी चीज जो सुबह मॉर्निंग वॉक करने वालों को आप दे सकते हैं।
हम लोग Restaurant में जाते हैं, ढोकला खाते हैं, खमन खाते हैं। पहले तो ये गुजराती स्नैक था, अब आज के डेट में पूरे इंडिया में मिलता है, पूरे इंडिया में हर जगह मिलता है। पर लाइव खमन, लाइव ढोकला हर जगह नहीं मिलता है। और उसमें चाहिए क्या, जैसे इडली का स्टीमर होता है वैसे ढोकला का स्टीमर होता है। एक स्टीमर का सेटअप बनाइए, उसके साथ में कुछ चीजें रखिए, बैटर पहले से आप रेडी करके लेके जाइए, ट्रे में ढोकला गया अंदर, 15 से 20 मिनट में आपका एक बैच पूरी तरह से तैयार होता है एंड टू एंड। जैसे ही बैच तैयार होगा, कस्टमर सामने है, वो खत्म हो गया, नया बैच चालू कीजिए। अनदर कॉन्सेप्ट, बहुत छोटा सा कॉन्सेप्ट है, बहुत कॉम्पैक्ट कॉन्सेप्ट है और पूरे दिन नहीं करना है आपको। या तो सुबह के 2 घंटे कर लीजिए या शाम के 2 घंटे कर लीजिए, दैट्स इट. उससे ज्यादा कुछ नहीं चाहिए। जितने भी आपके मॉर्निंग ब्रेकफास्ट वाली category है वो सब इसी category के अंदर आती है। आपको 2 घंटे काम करना है। उस 2 घंटे काम करने के लिए लास्ट इवनिंग थोड़ी प्रेप वर्क हो सकती है, सुबह शायद थोड़ा जल्दी उठना हो सकता है, पर इसके अलावा और कुछ भी नहीं चाहिए। करेक्ट। एक और category है जो बहुत ज्यादा प्रॉमिसिंग है, बहुत ज्यादा रिवॉर्डिंग category है और इस category में बहुत कंपटीशन नहीं है आज के डेट में। अगर आप लेट नाइट मील की बात करते हैं, जनरली जितने भी रेस्टोरेंट्स होते हैं वो 10:30, 11 o'clock बंद हो जाते हैं। डिपेंड करता है आप किस शहर में रहते हैं, कहीं पे 12 बजे तक भी खुले रहते हैं, 1 बजे तक भी खुला रहता है, बट 11 जैसे ही बजता है आपके नंबर ऑफ रेस्टोरेंट्स उस शहर में काफी कम होने लग जाते हैं, कंपटीशन बहुत कम हो जाता है। आप चाहें तो लेट नाइट डिलीवरी Business कर सकते हैं। लेट नाइट डिलीवरी में आपको बहुत ज्यादा एग्जॉटिक डिशेस नहीं चाहिए, बेसिक डिशेस चाहिए। कुछ बेसिक चीजों के साथ काम शुरू कीजिए। आदमी क्या खाएगा? बिरयानी खा लेगा, फ्राइड राइस खा लेगा, खिचड़ी खा लेगा, कर्ड राइस खा लेगा, थोड़ा पराठा एंड सब्जी खा लेगा। पराठा, रोटी, इन सब के ऊपर ज्यादा ध्यान मत दीजिए, क्योंकि by the time you deliver, जिस समय तक इनकी डिलीवरी होती है उस समय तक टेस्ट खत्म हो चुका होता है इनका। सो, उसके ऊपर ज्यादा फोकस मत कीजिए, rice and rice based items के ऊपर फोकस कीजिए। वन पॉट मील जो है उसके ऊपर फोकस कीजिए। हक्का नूडल्स हो गया, चिकन नूडल्स हो गया, you know Schezwan noodles हो गया, फ्राइड राइस हो गया, बिरयानी हो गई, इस तरह की चीजें जाती हैं लेट नाइट डिलीवरी में। सिर्फ इस पे फोकस कीजिए और ये Business आपका सेट है। आप काम कब कर रहे हैं? आप काम कर रहे हैं रात के 10 बजे से 2 बजे तक, दैट्स इट. सो ये एक अलग अपॉर्चुनिटी है जो आप कर सकते हैं। चपाती पराठा एक दूसरी अपॉर्चुनिटी है, बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है जिसको कुछ लोग समझ रहे हैं। महाराष्ट्र में बड़े स्केल पे विलेज लेवल पे शुरू हुआ है। इसमें करते क्या है, चपाती बनाते हैं। अभी चपाती तो चपाती है, अब इसको क्या करेंगे, चपाती बना रहे हैं हम और हमारे पास कोई ग्रेवी नहीं है या कोई सब्जी नहीं है, तो हम इसको खाएँगे कैसे? हम लोग सिर्फ चपाती बेचने का Business कर रहे हैं।
कैसे कर रहे हैं? या तो हम ये बैचलर्स को चार चपाती का पैक सप्लाई कर रहे हैं, या इस चपाती को थोड़ा और आगे बढ़ के वैक्यूम पैक करके शेल्फ लाइफ दे करके सीधा यूएस एक्सपोर्ट कर रहे हैं। आपको पता है चपाती और पराठा महाराष्ट्र में ऐसे जिले हैं जहाँ गांव-गांव में महिलाएं बनाती हैं चपाती और वो एक्सपोर्ट होता है यूएस। कंटेनर का कंटेनर एक्सपोर्ट होता है, वो डिमांड पूरी नहीं कर पाते। क्यों? क्योंकि जो अमेरिका में जो इंडियंस हैं वो अब चपाती नहीं बना पाते। जो आज की जनरेशन है उनको चपाती बनाना उनके लिए एक स्किल है। सो वो चकला बेलन और उसके ऊपर वो रोल करके चपाती बनाना, फिर उसको पकाना, एक तो टाइम कंज्यूम होता है, दूसरा स्किल की जरूरत होती है जो धीरे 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 कम होती जा रही है। सो चपाती एक बहुत बड़ा बिजनेस होने वाला है। रेस्टोरेंट्स में सप्लाई, सप्लाई होती है, टिफिन सेंटर्स में सप्लाई होती है, बैचलर्स को चपाती सप्लाई होती है जो आप डीप फ्रीज करके रख सकते हैं। माइक्रोवेव में थर्टी सेकेंड लगाया, गर्मा गर्म चपाती आपके सामने है खाने के लिए। सोचेंगे तो ये बहुत बड़ा बिजनेस बन सकता है अपने आप में, आज के डेट में है। अल कबीर पराठा का बिजनेस है, ऐसे बहुत सारी कंपनीज हैं जो चपाती और पराठे के बिजनेस में लगी हुई है। अभी अभी रमजान का महीना गया है, एक महीने का बिजनेस है, एक महीने का बिजनेस है सदर्न पार्ट ऑफ इंडिया में हलीम। अगर आपको हलीम बनाना आता है, सिर्फ एक महीने काम कीजिए, आप इतना कमा लेंगे पूरे साल आराम से बैठ के खाएंगे। और कुछ नहीं तो जो आपकी गृहस्थी है वो तो चल ही रही है जॉब से या बिजनेस से, ये एक महीने की जो कमाई हुई ये तो बोनस है ना। तो या तो इससे कोई बड़ा खर्चा कर लें आप, या फिर इसको इन्वेस्ट कर दें फ्यूचर के लिए, तो ये एक अलग से किटी बन जाती है आपके पास। Haleem is another such opportunity. Evening chaat, India के हर एक शहर में पानी पूरी बिकती है, इंडिया के हर एक शहर में चाट बिकता है, और चाट बेचने वाला कोई फाइव स्टार होटल नहीं होता, स्ट्रीट वाला होता है। थोड़ा सा इनोवेशन लाइए, थोड़ा सा अट्रैक्टिव बनाइए अपना सेटअप, थोड़ा सा उसमें लुक एंड फील अच्छा कीजिए एंड you are set. बहुत ज्यादा कंपटीशन नहीं है, बहुत ज्यादा कोई इसके अंदर आपको दिमाग नहीं लगाना, थोड़ी सी क्रिएटिविटी दिखानी है, एक ऑथेंटिक टेस्ट देना है, दैट्स इट. और वहां भी रीजनल टेस्ट की बात आती है, जहां आप अगर साउथ इंडिया में हैं, लेट से आप तमिलनाडु में कहीं पे हैं या केरला में कहीं पे हैं, जहां पे नॉर्थ इंडियंस रहते हैं, आपकी पूरी की पूरी ब्रांडिंग, आपका पूरा का पूरा सेटअप हो सकता है दिल्ली का ऑथेंटिक टेस्ट वाला महाराजा चाट या आलू चाट। अगर आप लेट्स से वेस्ट पार्ट में हैं, बॉम्बे में हैं या फिर पूना नागपुर कहीं पर हैं, और आपके पास एक्सेस है एक बंगाली कम्युनिटी का, तो जो ऑथेंटिक बंगाली झालमुड़ी है, जो ऑथेंटिक बंगाली पुचका है, वो आप बिजनेस कर सकते हैं। ये एक ऐसा स्मॉल नीश है, ये एक ऐसी कैटेगरी है जो बहुत जल्दी कॉपी नहीं होगी, और जब तक कॉपी होगी भी तब तक आप कमा चुके होंगे इसको लेकर।
कॉर्न ऑन द कॉब है। कॉर्न ऑन द कॉब का मतलब क्या हुआ? मकई है, या आप उसको या तो आग में पकाएं या उसको स्टीम करें। तीन महीने का Business है पूरे साल में, बट पूरे साल में ये कमाई देके जाता है आपको। गुजरात में अगर आप हैं तो खिचू होता है, उंधियू होता है, समर ड्रिंक्स होते हैं। इंटायर नॉर्थ इंडिया में आम का पन्ना बनता है, आम का पन्ना बिकता है घड़े के ऊपर। घड़े में पानी भर करके ठंडा पानी रखते हैं, उसके अंदर आम काट के डालते हैं, थोड़े मसाले डालते हैं, भुना हुआ जीरा, थोड़ा chaat masala, and you are done. दस रुपए पर ग्लास, बीस रुपए पर ग्लास, नींबू की शिकंजी। ये सारे बिजनेसेस ऐसे हैं जो बड़े छोटे छोटे बिजनेसेस हैं। बहुत ज्यादा बड़ा सेटअप नहीं चाहिए, बहुत ज्यादा इक्विपमेंट्स नहीं चाहिए, लेकिन कमाई दे के जाएंगे आपको। जो फूड कॉस्ट या जो gross margin, net margin restaurants में है, उससे कम नहीं है यहाँ पे, उससे ज्यादा ही है। अब देखिए इसको करने का आसान तरीका। ये तो business ideas हो गए, इतने सारे business ideas हैं हमारे पास। अभी इसको करते कैसे? अगर इसमें से कोई भी Business करने की इच्छा है आपको जो कि make now sell now category के अंदर में है, आपको सबसे पहले चाहिए एक point of sale. Point of sale का मतलब आप कहां से बेचेंगे इसको। आपको कोई जगह चाहिए, कोई दुकान चाहिए, कहीं पे आप खड़े रहेंगे, वहां से आप इसको बेचेंगे। दुकान नहीं चाहिए। चौबीस घंटे में दो घंटे Business करना है ना, पूरे साल में एक महीने Business करना है, पूरे वीक में दो दिन Business करना है, उसके लिए दुकान नहीं चाहिए। हमें क्या चाहिए? हमें चाहिए जुगाड़। और जुगाड़ कैसे होता है, कहां से आता है, यह मैं आपको बताता हूं। Very simple hacks. Co owned space का नाम सुना है कभी? नहीं सुना है तो मैं बताता हूं यह होता क्या है। एक दुकान है, किसी भी चीज की, कपड़े की दुकान हो, कॉस्मेटिक्स की दुकान हो, टायर की दुकान हो, किसी भी चीज की दुकान है, उस दुकान के खुलने और बंद होने का एक टाइम होता है। वो दुकान सुबह में दस बजे खुलेगी, रात में सात बजे बंद होगी। कोई दुकान होती है जो सुबह छह बजे खुल जाती है पर शाम को पांच बजे बंद हो जाती है। हर एक दुकान के खुलने और बंद होने का अपना अपना एक टाइम होता है। बाकी समय उस दुकान में क्या होता है? कुछ भी नहीं होता। हमारा Business क्या है? या तो अर्ली मॉर्निंग या लेट इवनिंग। अगर उस दुकान को मैं बोलूं कि मैं एक छोटा सा स्टॉल बनवाऊंगा, मैं एक छोटा सा स्टॉल आपकी दुकान के सामने या आपकी दुकान का जो चबूतरा है वहां पे मैं लगाऊंगा और मैं आपको महीने का पांच हजार रुपए दूंगा, दो हजार रुपए दूंगा, जो भी वहां पे रेंट चलता हो। If you offer something to him, वो हां बोलेगा या ना बोलेगा?
और अगर आपको लगता है कि आप ऐसा करने वाले पहले आदमी हैं, आपसे पहले ऐसा काम किसी ने किया नहीं है इंडिया में, तो आप बिल्कुल गलत सोचते हैं। लाखों लोग आज के डेट में इस अरेंजमेंट पे काम कर रहे हैं। भाड़ा कितना होता है डिपेंड करता है आपके सेटअप के ऊपर में। एक हजार रुपए महीने का भाड़ा भी होता है, दस हजार रुपए महीने का भाड़ा भी होता है, पचास हजार रुपए भी भाड़ा होता है। जिस बिजनेस की बात मैं कर रहा हूं ऊपर में, बर्फ का गोला का बिजनेस, उसका सेटअप बहुत छोटा होता है, बहुत बड़ा सेटअप नहीं होता। उनको लाइट्स चाहिए होती है, आइस क्रशिंग मशीन के लिए पावर चाहिए होती है। ऐसे ऐसे दुकान है जो पचास हजार रुपए महीने का भाड़ा भर रहे हैं, क्योंकि डेली का पच्चीस हजार का काउंटर भी तो है उनका, तो चलता है उनको। बट आपको क्या करना है, आपको शॉप नहीं लेना है, आपको लेना है किसी शॉप के सामने वाली जगह जो आपके मार्केट के करीब हो, जहां पर आप आसानी से बिजनेस कर सके। पॉपअप स्टॉल्स होते हैं, आजकल तो इवेंट्स बहुत सारे हो रहे हैं, इवेंट्स होते हैं, इवेंट दो दिन तीन दिन का इवेंट होता है, उसके अंदर वो पॉपअप स्टॉल लगाते हैं, स्टॉल का रेंट लेते हैं और आपको जगह देते हैं। इवन if trial basis पे अगर आपको बिजनेस करना है तो ऐसे एक आध पॉपअप स्टॉल में जा करके आप ट्राई कर सकते हैं कि आपका खाना लोगों को पसंद आता है या नहीं, आपके फूड में दम है या नहीं। सो, ये ट्रायल बेसिस के लिए ये बहुत सस्टेनेबल बिजनेस नहीं है। ये सस्टेनेबल बिजनेस कब है? जब आप पैन इंडिया लेवल पे काम करते हो। फूड में उतना ज्यादा ये नहीं देखा है मैंने, मैंने ये देखा है आर्टिफिशियल ज्वेलरी और टेक्सटाइल में कि लोग सिर्फ इवेंट्स के बेसिस पे पूरा बिजनेस कर रहे हैं। दो दो दिन तीन तीन दिन का इवेंट होता है, इस शहर से उस शहर गए, उस शहर से उस शहर गए, ऐसे चेंज करते रहते हैं, नए नए शहर में नया सेटअप नया कलेक्शन लेकर के आते हैं, उसको बेचते हैं, और वो मार्जिन इतना ज्यादा होता है कि उनको कोई और बिजनेस करने की जरूरत ही नहीं है। लेकिन फूड में ये थ्योरी उतनी ज्यादा सक्सेसफुल नहीं है आज के डेट में। सो मैं इसकी सलाह देता हूं, सिर्फ आप ट्रायल बेसिस पे ये काम कर सकते हो, फुल फ्लेजेड बेसिस पे ये काम नहीं कर पाएंगे आप, मुश्किल आती है इसमें। आप ई रिक्शा कर सकते हैं, जो मूविंग कार्ट है वो छोटा सा कियोस्क बना सकते हैं। आप अगर थोड़ा सा दिमाग लगाएं, बाइक के ऊपर सेटअप हो सकता है, साइकिल के ऊपर सेटअप हो सकता है। How cool is that, how innovative is that. एक कबाब की चेन है सदर्न इंडिया में, बुलेट के ऊपर, बाइक के ऊपर मोमोज का बिजनेस कितने सारे लोग कर रहे हैं नॉर्थ इंडिया में। साइकिल के ऊपर इडली बेचने वाला हर शहर में मौजूद है, साइकिल के ऊपर झालमुड़ी बेचने वाला, साइकिल के ऊपर चाट बेचने वाला हर शहर में मौजूद है। आपको करना क्या है, थोड़ा इनोवेशन लगाइए, थोड़ा डिजाइन बनाइए, थोड़ा क्रिएटिविटी दिखाइए और एक अच्छा सा सेटअप दीजिए। कौन कहता है साइकिल के ऊपर बना हुआ सेटअप सेक्सी नहीं हो सकता? बहुत बेहतर लग सकता है। कलर्स यूज कीजिए, थोड़े डिजाइन यूज कीजिए।
बहुत बढ़िया सेटअप बन सकता है, आई कैचिंग सेटअप होगा और आपको किसी भी चीज की जरूरत नहीं है। आप साइकिल पर गए या बाइक पर गए, वहां पे दो घंटे Business किया, Business खत्म करके वापस आ गए। कोई तामझाम नहीं, कोई झमेला नहीं, कोई परमानेंट सेटअप नहीं चाहिए आपको किसी भी। और परमानेंट सेटअप नहीं चाहिए तो लाइसेंस भी नहीं चाहिए, जीएसटी भी नहीं चाहिए, कुछ भी नहीं चाहिए। ये कैश है, कैश की इनकम है। बहुत से बहुत क्या होगा, कभी-कभी पुलिस वाले आएंगे, हो सकता है थोड़ा परेशान करें, हो सकता है थोड़ा कुछ डिमांड हो उनका, कोई दिक्कत नहीं है। आप Business कर रहे हैं ना, आप Business से कमा रहे हैं, तो कभी उनको भी खिला दीजिए, that's it. बाकी तो आप आते हो बाइक पे, दो घंटे बाद चले जाते हो, आपकी कोई परमानेंट जगह ही नहीं है, कोई परमानेंट कुछ है ही नहीं। ये जगह मान लीजिए कल को फ्लाईओवर बनना शुरू हो गया यहाँ पे, यहाँ मेट्रो का काम शुरू हो गया, कोई बात नहीं, दूसरा एरिया पकड़ लीजिए। और लगे कि आप ऐसे करके बड़े बनते जा रहे हैं, आप फेमस होते जा रहे हैं, तो आ जाइए डिजिटल वर्ल्ड में, थोड़ा फेसबुक पे काम कर लीजिए, थोड़ा इंस्टाग्राम पे काम कर लीजिए, फिर शॉप के बारे में सोचिए। सो स्टेप बाय स्टेप बढ़ तो हर जगह सकते हैं आप, लेकिन ये वो सेटअप है जहां पे शुरुआत में आपको कोई खर्चा नहीं होता, एक मिनिमम इन्वेस्टमेंट में आप अपना Business शुरू कर सकते हैं, आप अपना Business सेट कर सकते हैं। सो, ये आपके different types of points of sale है इस Business के लिए। उसके बाद आपको क्या चाहिए, जो हिट करती है हमें सबसे ज्यादा तकलीफ देती है, वो चीज है ट्रांसपोर्टेशन। कई बार क्या होता है कि जो आपका कियोस्क है या जो आपने वो ठेला कहते हैं या रेडी कहते हैं, आप जो भी कहते हो, एक आपने सेटअप बनाया है वहां पे। अब वो सेटअप जहां पर बनाया है और जहां पे आप Business करने वाले हैं वो आपके घर से समझो दस किलोमीटर दूर है। तो आप पहले घर से वहां तक पहुंचेंगे, रोज आप घर से तो वो वहां पे लेके नहीं जाएंगे, वो वहीं पे आसपास किसी जगह पे पार्क होगा। वो जो भी आपका फूड ट्रक है या जो भी आपका कियोस्क है या पुश कार्ट है या जो छोटा आपने सेटअप बना रखा है, वो आप घर तक तो नहीं लेके आने वाले हो। वहां पे ही आसपास कोई एक आदमी होगा जो उसको पार्क करता होगा। आपके जैसे जो दूसरे Business करने वाले हैं, जो अंडा बेच रहे हैं, मैगी बेच रहे हैं, चाट बेच रहे हैं, वो सब घर लेके नहीं आते, वहीं कहीं पे आसपास रखते हैं। उसका एक भाड़ा होता है, वो भाड़ा आपने पे कर दिया, वो सेफ कीपिंग हो, ये पूरा इकोसिस्टम है, ये अंडरग्राउंड इकोसिस्टम है जिसका आपको पता ही नहीं है अगर आप व्हाइट कॉलर हो तो। अगर आप सब कुछ फॉर्मल तरीके से करने का सोच रहे हो ना, तो ये पूरा इकोसिस्टम आपको पता ही नहीं चलेगा कभी।
आपको पता कब चलेगा? जब आप इसके अंदर घुसेंगे, जब आप इसका पता करेंगे कि अच्छा ये लोग बिज़नेस करते कैसे, तब ये सारी चीज़ें समझ में आएँगी आपको। सो, वहीं कहीं पे कोई आदमी होगा जो इसको रखता है, वो महीने का पांच सौ हजार रुपए रेंट लेगा आपसे प्रॉपर, और वो इसकी सिक्योरिटी देखेगा, वो इसको संभाल के रखेगा। आप वहाँ से इसको यहाँ पे लेके आते हो जहाँ आपको बिज़नेस करना है, लेकिन आप शुरू कहाँ से करोगे? घर से। आप घर से वहाँ तक कैसे पहुंचोगे? क्योंकि घर से जब आप वहाँ तक पहुंचोगे तो कुछ रॉ मटेरियल भी होगा आपके पास, कुछ सामान भी होगा, कुछ इक्विपमेंट भी होगा, वो सब लेकर के आप वहाँ पे जाओगे। तो ये टू एंड फ्रो ट्रांसपोर्टेशन कई बार दिक्कत देता है, जो हमें सेट करना ज़रूरी है इस बिज़नेस को शुरू करने से पहले। उसके बाद बात आती है रॉ मटेरियल सप्लाई चेन की। आपका कोई दुकान तो है नहीं, आप तो नॉर्मल बिज़नेस कर रहे हो, लेकिन मान लिया आपने पानीपुरी का बिज़नेस किया और पानीपुरी का बिज़नेस बहुत बढ़िया चल रहा है आपका। अगर ये बिज़नेस बहुत अच्छा चल रहा है आपका, इसका मतलब क्या है, आप रोज का पचास किलो आलू लोगे। अब ये रोज का पचास किलो जो आप आलू लोगे, ये कोई ना कोई वेंडर देगा या आप मंडी में से जाकर के लेके आओगे, क्योंकि आपको कॉस्ट भी तो चाहिए वैसा, आपको अच्छे रेट पे चाहिए तो या तो मंडी जाओ, आप मंडी जाके लेके आओ। पर मंडी जाके लाना और सब कुछ करना ये आपसे नहीं हो पाएगा, क्योंकि आपने ये बिज़नेस शुरू क्यों किया था? क्योंकि आपका एक जॉब है, आपका कोई बिज़नेस है, आपके पास पूरे दिन का समय नहीं है, पूरे दिन का समय नहीं है, तभी तो ये बिज़नेस शुरू किया था आपने। तो अभी ये जो आलू लाने के लिए मंडी जाना पड़ेगा या दूसरे रॉ मटेरियल पैकेजिंग मटेरियल के लिए दूसरे दूसरे होलसेल मार्केट्स में जाना पड़ेगा, ये कैसे करोगे आप, ये कब करोगे आप? ये चैलेंजिंग होता है, इसको सेट करना पड़ता है। इसमें एक और मुश्किल आती है, जो भी बड़ा वेंडर होगा वो बोलेगा अच्छा ठीक है आप अपने Restaurant का एड्रेस बता दीजिए, मैं वहाँ डिलीवर करा दूँगा। अब आपका Restaurant है नहीं, आपका है एक मूविंग कार्ट या फूड ट्रक जो रोड के किनारे लगता है दिन में दो घंटे के लिए। अब वो उस दिन के दो घंटे में डिलीवरी करेगा या नहीं करेगा, चैलेंज है। आपके घर पे शायद डिलीवरी ना करे क्योंकि वो उसके एरिया से बहुत दूर पड़ेगा, आपका जीएसटी नंबर नहीं होगा तो वो पक्का बिल बना करके आपको कुछ दे नहीं सकता। सो ये सारे चैलेंजेस आपके सप्लाई चेन में आते हैं। फूड लाइसेंस का चैलेंज आता है, बट फूड लाइसेंस में बहुत बड़ा चैलेंज नहीं आता। पुश कार्ट एक category है, आ, इसको वो हॉकर category में रखते हैं, जहाँ आप घूम घूम करके बेचते हो, तो इसके लिए भी फूड लाइसेंस होता है। लेके रख लीजिए।
आगे दिक्कत कम आती है, बट आपके पास हो या नहीं हो, दिक्कत अगर आनी है तो आएगी ही। So it doesn't matter much. यहाँ पे लाइसेंसेस या लीगल फॉर्मेलिटीज से बहुत ज्यादा फर्क नहीं पड़ता, आपकी ब्रांडिंग कैसी है उससे फर्क पड़ जाता है। तभी मैंने पहले भी कहा था कि आप साइकिल ले लो, बाइसिकल ले लो, लेकिन थोड़ा अच्छा गेटअप दो उसको। आप बाइक के ऊपर सेटअप बनाओ, लेकिन बाइक का लुक एंड फील होना चाहिए वैसा, बाइक की वैसे डिजाइन होनी चाहिए आपकी। थोड़ा कलर्स के साथ खेलो, थोड़ा डिजाइन के साथ खेलो, एक अट्रैक्टिव सेटअप बनाओ। सब कुछ उसी पे डिपेंड करता है यहाँ पे आपका। अट्रैक्टिव सेटअप बना दिया आपने तो उसके बाद आप वायरल हो जाओगे। वायरल हो गए तो उसके बाद फिर आपको ज्यादा चिंता नहीं है कुछ। You don't need to worry about कि आपका डिजिटल सेटअप क्या है और आप क्या करने वाले हो। इनफैक्ट अगर आप देखो तो लास्ट पॉइंट मैंने ऐसा लिखा है, जोमैटो स्विगी भूल जाओ इस business model में, कोई जरूरत नहीं है आपको। आप डिजिटल मार्केटिंग भूल जाओ, कोई जरूरत नहीं है आपको। POS, billing machine, cash counter, ये जितने भी Business के तामझाम है वो सारे के सारे भूल जाओ आप, आपको किसी की जरूरत नहीं है। आपको जरूरत है एक अट्रैक्टिव सेटअप की और वायरल वर्ड ऑफ माउथ की, दैट्स इट। क्योंकि कस्टमर आपके पास आ रहा है लेने के लिए, क्योंकि कस्टमर आपके पास आ रहा है लेने के लिए, तो आप यहाँ पे बहुत ज्यादा कुछ नहीं कर रहे हो, आपको सिर्फ बेसिक चीजों के ऊपर ध्यान देना है। ये है हमारा Business अगर हम लोग make now sell now category में जाना चाहते हैं तो। आप कर सकते हो या नहीं कर सकते, आपको क्या चाहिए? Top three skills which you need for this particular business. आपकी खुद की पर्सनालिटी। ये Business आप रोती हुई सूरत लेके नहीं कर सकते। You have to be lively, you have to be energy. आपके अंदर वो एनर्जी दिखनी चाहिए। आपकी एनर्जी होगी जिससे कस्टमर इंप्रेस होगा, तभी आपका Business बनेगा। आपकी पर्सनालिटी सबसे जरूरी है, लाइवली एटमॉस्फेयर जरूरी है, क्योंकि कई बार लोगों को आधा घंटा वेट करना पड़ेगा, एक घंटा वेट करना पड़ेगा अगर आप फेमस हो तो। अगर लोग वेट कर रहे हैं और माहौल अच्छा नहीं है तो लोग इरिटेट हो जाएँगे। People will just move, they will leave you. वो नहीं चाहिए तो माहौल थोड़ा लाइवली बना के रखना पड़ता है। कैसे बनता है, क्या बनता है? अगर आपकी पर्सनालिटी अच्छी है, अगर आप इन चीजों का ध्यान रख सकते हो तो आप लाइवली एटमॉस्फेयर बना लोगे। अगर आपने लाइवली एटमॉस्फेयर बना लिया, कस्टमर्स का ध्यान रख लिया, कस्टमर सेंसिटिविटी देख लिया आपने, तो इस Business में सफल होने से कोई नहीं रोक सकता है आपको। इसके अलावा कुछ भी नहीं चाहिए आपको, कोई डिजिटल स्किल नहीं चाहिए, कोई आईटी स्किल नहीं चाहिए, कोई फाइनेंस की स्किल नहीं चाहिए, कुछ भी नहीं चाहिए। कैश में पैसा कमाएँगे आप और बहुत सारा पैसा कमाएँगे आप जॉब के साथ साथ। ये था हमारा पहली category. माइंड ब्लोइंग, मजा आया?
Tell me if you really like this.
A વધારે
If it is an eye opener, give me in the chat box eye opener. क्योंकि ये वो category है जो आप अपने Business के साथ साथ कर सकते हो, जो जिसमें आपको थोड़ा सा स्ट्रेच करना है and everything is clear for you, right. So ये था हमारा पहला category, Make Now Sell Now. जो दूसरी category है जिसके बारे में मैं बात करने वाला हूं अभी, वो है Make Now Sell Today.
ગયા વખતે તો સારી છે પણ ગઈ વખતે તો મેં એકદમ આઠસો જ હતી. એના કરતા તો સારું છે ચલો થોડો તો સુધર્યા. અરે.
जो दूसरी category है वो है Make Now Sell Today. और ये जैसा कि हमने पहले बताया था, आप दिन में कभी भी तैयारी करेंगे और तैयारी करने के बाद आप इसको पूरे दिन तक बेचेंगे। इसमें कौन-कौन से Business आते हैं? इसमें Business आते हैं सीजनल, बैटर हो गया, ready to use premix हो गया, कुछ खास दिन होता है। गुजरात महाराष्ट्र में एक दिन होता है विजयादशमी का, जिस दिन लोग फाफड़ा जलेबी खाते हैं। एक दिन होता है मकर संक्रांति का, जिस दिन उंधियू खाते हैं। एक दिन होता है दिल्ली में लोहड़ी का, जिस दिन लोग एक पर्टिकुलर डिश खाते हैं तिल का बना हुआ। तो ये ओकेजन ड्रिवन हो गया, ये सीजनल है, एक दिन की मेहनत है। उस एक दिन के पीछे आपने बहुत सारा दिन लगाया है, आपने रॉ मटेरियल मंगाया है, उसका आधा प्रोसेसिंग करके रखा, जिस दिन आपके बेचने का समय हुआ उस दिन से एक दिन पहले आपने एक दिन की या तो छुट्टी ले ली, एक दिन Business बंद कर दिया और इसमें लग गए। इसमें जो लग गए उसके बाद नेक्स्ट डे का पूरा का पूरा Business आपका है। ये तो हमारा ओकेजन वाला हो गया। ओकेजन के अलावा जो Business है, आइसक्रीम से, फ्रोजन डेजर्ट से, ये आपको हमेशा नहीं बनाना है। इसमें क्या होता है, एक छोटा बैच होता है, 50 किलो का, 100 किलो का आपने बैच बनाया। Gelato is nothing but, uh, Italian ice cream कह सकते हैं, एक वेरिएशन है आइसक्रीम का, वो भी काफी चलता है बड़े शहरों में। सो आइसक्रीम हो गया, जेलाटो हो गया, या इस तरह का कोई भी फ्रोजन डेजर्ट हो गया, ये बनेगा डीप फ्रीज सिचुएशन में। एक चर्निंग होगी इसकी, वो चर्निंग होकर के आइसक्रीम बनी। अभी आइसक्रीम ट्रांसपोर्ट नहीं होगी कहीं पे। आइसक्रीम जो बनी वो एक कंटेनर में बनी, आप उस कंटेनर में उसको बेचोगे, लेकिन तुरंत बेचना है ऐसा भी कोई जरूरी नहीं है। आप इसको एक दिन बेच सकते हो, दो दिन तक बेच सकते हो, जब तक ये खत्म नहीं होता तब तक आप इस बेच सकते हो, क्योंकि माइनस एटीन डिग्री पे स्टोर किया हुआ है तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है इसमें। इवन जो आपके सैलेड्स हैं, फ्रूट प्लेटर्स हैं, ये जो सैलेड्स फ्रूट प्लेटर्स है, इसमें होगा क्या, इसमें आप रॉ मटेरियल मंगवा के रख लोगे, आपका एक सब्सक्रिप्शन बेस्ड पैटर्न आएगा कि मुझे सुबह में इतने सैलेड प्लेटर चाहिए, मुझे शाम में इतने सैलेड प्लेटर चाहिए, कहीं पे आपको डिलीवरी करनी है इसकी।
आपके सामने कस्टमर लेने नहीं आएगा, आप कहीं पे भेजोगे इसको। जहाँ पे आप इसको भेजोगे, आप शाम के एक फिक्स टाइम पे भेजोगे। तो जिस टाइम पे आप भेजोगे उसी समय आपने फ्रूट्स को कट किया, उसको प्लेटिंग करके पैक कर दिया और वो जो सील्ड पैक है वो पैकेट पूरा का पूरा कस्टमर के पास पहुँच गया। तो तैयारी आपने करके रखी है पहले, बट आपको हमेशा इसके लिए मेहनत करनी है ऐसा कोई जरूरी नहीं है। पूरे दिन में आपने 200 सैलड के पैक्स बना करके रख दिए, एक ऐसी पैकेजिंग में रखे कि जिसमें वो ऑक्सीडाइज ना हो, वो जो टमाटर पानी ना छोड़े, जो उसके अंदर कुकुम्बर है उससे पानी नहीं निकले। तो हर चीज का मेथड है आज के डेट में। डोंट आस्क मी कि क्या करते हैं जो उससे पानी नहीं निकलता है। बहुत सारे मेथड्स है, go and find out on Google. But the point is, आपने वो सारी मेहनत कर ली, प्लेटिंग कर दी, पैक बना दिया, उसके बाद बारी आई डिलीवरी की। आधे घंटे एक आदमी गया ऑटो रिक्शा लेकर के या गाड़ी लेकर के 200 प्लेट बेच के आ गया। सो ये है आपका make now sell today, correct. इसके लिए क्या चाहिए? इस टाइप का कोई भी Business अगर आपको करना है उसके लिए क्या चाहिए? यहाँ पे थोड़ा सा कॉम्प्लिकेशन बढ़ जाता है आपका, थोड़ा सा इन्वेस्टमेंट भी बढ़ता है, बट एक बड़े लेवल पे आप काम कर रहे हो। जिस लेवल पे हम लोग Make Now Sell Now कर रहे थे उससे ये एक लेवल ऊपर है। यहाँ थोड़ी मेहनत लगती है हमारी पैकेजिंग में, पैकेजिंग के ऊपर दिमाग लगाना पड़ता है हमें, एक ऑर्डर बुकिंग सिस्टम बनाना पड़ता है। यहाँ सिर्फ एफएसएसएआई से नहीं चलेगा, आपको जीएसटी भी लगेगा, क्योंकि देर सवेर इंक्वायरी आने वाली है आपके पास। इंक्वायरी आई उस समय अगर जीएसटी नहीं रहा आपके पास तो कई मामलों में बहुत महँगा पड़ता है ये। सो, शुरू करने से पहले इन दोनों चीजों का जुगाड़ कर लीजिए, बेहतर है। उसके बाद क्या चाहिए? उसके बाद आपको चाहिए इसमें पूरा का पूरा order fulfilment mechanism. Order fulfilment mechanism का मतलब क्या हुआ? ऑर्डर कहाँ पर बुक होगा और कैसे बुक होगा। व्हाट्सएप के ऊपर बुक होगा, फोन के ऊपर बुक होगा, ऐप के ऊपर बुक होगा। मार्केटिंग करनी पड़ेगी। वो मार्केटिंग कैसे करेंगे उसकी नॉलेज चाहिए। एक बार ऑर्डर बुक हो गया, ऑर्डर बुक होने के बाद आपके पास कैसे पहुंचेगा, आप उसके बारे में आगे क्या करोगे, आप कैसे कम्युनिकेट करोगे कस्टमर को कि yes we have received your order, we are preparing your order, your order is on the way, you should receive it within so and so time. ये जो पूरी चेन है ऑर्डर डिलीवरी की, ये आपको बनानी पड़ेगी इलेक्ट्रॉनिकली। या तो आप मैनुअली बनाओ, व्हाट्सएप करो सबको, एसएमएस पे भेजो, फोन करके बताओ, या आप एक ऑटोमेटेड सिस्टम बनाओ डिपेंडिंग अपॉन द वॉल्यूम, आपकी इच्छा है। लेकिन ये प्रोसेस जरूरी है Business में, ये प्रोसेस आपको रखना पड़ेगा। थोड़ा सा आपको डिजिटल मार्केटिंग भी करना पड़ेगा, गूगल माई Business के ऊपर जाना पड़ेगा, उसको कैसे लीवरेज करते हैं वो भी सीखना पड़ेगा। पॉइंट ऑफ सेल के लिए भी एक सिस्टम होना चाहिए, क्योंकि ये एक लेवल ऊपर का सिस्टम है। So most probably you will also rely on staff.
स्टाफ के ऊपर अगर आप काम कर रहे हैं, स्टाफ के ऊपर भरोसा कर रहे हैं, तो एक आपका पीओएस सिस्टम होना चाहिए, सीसीटीवी भी होना चाहिए। सो ये थोड़ा सा बड़ा सेटअप है। इस सेटअप को करने के लिए आपकी सबसे क्रिटिकल स्किल्स क्या है? हमने जब पहले देखा था make now sell now category, वहाँ पे टेक्नोलॉजी का कोई रोल नहीं था, वहाँ पे और किसी चीज का कोई रोल नहीं था, जो भी था आपके अंदर था। जो भी हमें चाहिए था क्वालिटीज, वो क्वालिटीज आपके अंदर होनी चाहिए। आपकी पर्सनालिटी अच्छी होनी चाहिए, आपकी कस्टमर सेंसिटिविटी अच्छी होनी चाहिए, सब कुछ आप थे वहाँ पे। यहाँ पे हम लोग सिस्टम की बात कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे थोड़ा सा टेक्निकलिटीज इन्वॉल्व है, एक सप्लाई चेन इन्वॉल्व है, तो यहाँ पे कुछ ना कुछ सिस्टम का रोल आएगा। सिस्टम का रोल आएगा ये ऑर्डर एंड डिलीवरी सिस्टम को पूरा सेट करने में और फ्लॉलेसली मैनेज करने में। आपके प्रोडक्ट में दम होना चाहिए, ये आपकी महानता है, यही आपका रोल है। ये आपके हाथों में अगर जादू है तो प्रोडक्ट में दम होगा, वो प्रोडक्ट बिकेगा, उसके लिए डिमांड आएगा। क्योंकि अब आप समझो, अब आप एक बड़ा गेम खेलने जा रहे हो तो यहाँ पे आप अकेले नहीं हो, आपके जैसे ये काम करने वाले बहुत लोग हैं। अगर आप सोचते हो कि मैं आइसक्रीम बनाऊँ, होममेड आइसक्रीम बनाऊँ और उसको एक लिमिटेड एरिया के अंदर में मार्केटिंग करूँ और बेचूं, पर आइसक्रीम बनाने वाले आप अकेले नहीं हो, आपका कंपटीशन बड़े ब्रांड्स भी हैं, छोटे ब्रांड्स भी हैं, लोकल जो बेकरी चेन्स हैं वो भी हैं, लोकल जो आपके डेजर्ट चेन्स हैं वो भी हैं, और आप भी हो। तो प्रोडक्ट में दम होना चाहिए, प्रोडक्ट आपका थोड़ा हटके होना चाहिए। तीसरी चीज जिसके बारे में लोग ध्यान नहीं देते हैं पर वो सबसे क्रिटिकल होता है, इसके बारे में ध्यान देते हैं बड़े प्लेयर। जब लोग बड़े बन जाते हैं तब इसके बारे में सोचते हैं कि हैसल फ्री ट्रांजैक्शन कैसे हो। हैसल फ्री कहने का मतलब कस्टमर ने एक बार फोन किया या एक बटन दबाया, उसका ऑर्डर लग गया। कस्टमर ने एक बार ऐप पे कुछ डाउनलोड कर लिया, उसका पूरा का पूरा डेटा आ गया, हम दोबारा कुछ नहीं मांग रहे उससे। इसको कहते हैं हैसल फ्री। उसने एक बार ऑर्डर दे दिया, उसके बाद कोई फॉलोअप की जरूरत नहीं है, अपने आप मैकेनिकल तरीके से उस टाइम पे उसके पास वो चीज पहुँच गई। और अगर नहीं पहुँच रही है तो कोई सामने से फोन करके बता रहा है कि सर दस मिनट का देर हो जाएगा, ये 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 रीजन है। इसको कहते हैं हैसल फ्री। यहाँ ध्यान देना जरूरी है आपको, ये चीज आपको इंश्योर करनी जरूरी है। ये चीज इंश्योर करेंगे तभी आप आगे काम कर पाएँगे इसमें। सो, ये है आपकी टॉप थ्री स्किल्स जो आपको ध्यान में रखनी चाहिए। अब आ जाते हैं जो हमारा तीसरा category है, which is make today sell later.
ये जो Make Today Sell Later है, ये क्या है? एक लेवल और आगे। अब हम लोग उस Business की बात कर रहे हैं जहां पे मैंने एक दिन काम किया, एक दिन 500 किलो आम तोड़े, 500 किलो आम का पूरा 20 लोगों को लेकर के गया, 500 किलो आम तोड़े, 500 किलो आम को कट किया, उसके साथ मसाला मिक्स किया, एक मस्त वाला अचार बनाया। राजस्थान में हूं तो राजस्थानी फ्लेवर का अचार बनाया, गुजरात में हूं तो गुजराती फ्लेवर का अचार बनाया, असम में हूं तो एक टिपिकल नॉर्थ ईस्टर्न फ्लेवर दिया उसको मैंने, मैं आंध्रा में हूं तो जो आंध्रा वाले पिकल बनते हैं वो वाला फ्लेवर दिया, बट है आम सब। अब ये जो 500 किलो आम बना, 500 किलो का अचार बना, इसको बनने में एक हफ्ता लगेगा, बट सबसे ज्यादा मेहनत आज ही थी, क्योंकि कट करना था, मसाला डालना था, वो सब कुछ मिक्स करके अब उसको एक कंटेनर में रखना था, अब उसको धूप दिखाना है, उसको सनलाइट के साथ रखना है, मुझे उसको सीजन करना है, मच्योर करना है एक हफ्ते के लिए, 15 दिन के लिए, जब तक वो अचार रेडी नहीं हो जाता। एक बार वो रेडी हो गया, बॉटल्स में कर दिया मैंने, सील कर दिया, पैकेजिंग लगा दी, लेबल लगा दिया, अब उसको 3 महीने तक बेचते हैं। अगर मैं 300 रुपए किलो अचार बेच रहा हूं तो 500 किलो का मतलब क्या हुआ, 1.5 लाख रुपए। आराम से बेचिए। महीने में 2 दिन का काम लगा, महीने में 4 दिन का काम लगा, पूरे साल में 3 महीने आप इसका Business करोगे। लेकिन अचार की शेल्फ लाइफ तो 1 साल है, पूरे साल बेचोगे आप इसको। आपके पास कोई अच्छा सॉस का आइडिया है, एक ही सॉस का आइडिया है, एक ही चटनी आप अच्छी जानते हो, पर वो चटनी ऐसी जानते हो कि सब लोग तारीफ करते हैं उसकी। वो एक चटनी के ऊपर आप करोड़ों का Business खड़ा कर सकते हो। आज के डेट में आपके पास ये कैपेबिलिटी है इंडिया के अंदर, और ये पार्ट टाइम अपॉर्चुनिटी है। ऐसा नहीं है आप रोज 100 किलो चटनी बना रहे हो, आपने एक दिन 200 किलो चटनी बनाई या 50 किलो चटनी बनाई, धीरे से शुरू करेंगे ना, 50 किलो चटनी बनाई, 100-100 ग्राम के पैक्स बनाए, वो जब बिकने वाला हुआ लास्ट के 20-25 पैक बचे तो फिर 50 किलो की चटनी बनाई, ऐसे बैच में प्रोडक्शन किया और बेचना शुरू किया। तो ये business ideas कौन से हैं? जितने भी हमारे टिपिकल फूड प्रोसेसिंग वाले आइडियाज हैं वो यहां पे आते हैं। दिवाली की मिठाई हो गया, तिलकुट हो गया, पूरे विंटर्स में नॉर्थ इंडिया में तिलकुट, गजक, तिल लड्डू हर दुकान में मिल जाते हैं, अचानक से अपीयर हो जाते हैं, मैजिकली अपीयर हो जाते हैं हर एक दुकान में। कोई तो बनाता है ना, वो दुकान वाला तो नहीं बनाता, क्योंकि किराना दुकान में भी मिलता है, तो किराना दुकान वाला तो नहीं बनाता, कहीं से बन के आता है। और जो भी बन के आता है वो पूरे साल इसका Business नहीं करता है, क्योंकि ये 2 ही महीने दिखता है। दिसंबर जनवरी के बाद ये नहीं दिखेगा उस दुकान में आपको।
एक पीछे इकोसिस्टम है जो काम कर रहा है, वो पार्ट टाइम इकोसिस्टम है, समझिए उस बात को। वो ही इकोसिस्टम की बात मैं यहाँ पे कर रहा हूँ। पापड़ बनता है, खाखरा बनता है, जैम बनते हैं, चटनी बनती है, ग्रेवी मिक्स बनने लगा है अब। ग्रेवी मिक्स क्यों बन रहा है? उसी कारण से जिस कारण से चपाती बन रही है। चपाती क्यों बन रही है? क्योंकि वो स्किल हम खोते जा रहे हैं। जो नई जनरेशन है उसके अंदर वो स्किल और उतनी मेहनत करने की इच्छा नहीं है कि किचन में जा करके मैं पहले आटा गूंदूं, उसके बाद उसकी चपाती बेलूं, उसको पकाऊं। ना उतना मेहनत करना है, ना उतनी स्किल है। दोनों में दोनों ही चीजें मिसिंग है। एंड बहुत सारे केसेस में टाइम भी नहीं है। जहाँ हस्बैंड वाइफ दोनों काम कर रहे हैं, रात में आकर के कौन जाना चाहता है किचन में, और मतलब आप दो घंटे लगाओ किचन में, अगर आप अफोर्ड कर सकते हो तो आप नहीं जाओगे वहाँ पे। नहीं जाओगे का मतलब क्या हुआ? मार्केटियर्स के लिए तो बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है ना। अगर मैं चपाती बेच सकता हूँ तो मैं ग्रेवी मिक्स क्यों नहीं बेच सकता? ग्रेवी मिक्स क्या हुआ? ग्रेवी मिक्स वो मिक्स है जहाँ पे जो प्याज, जिंजर, गार्लिक, चिली, टोमेटो, ये सब चीजें जो भुना मसाला कहते हैं ना, ये मसाला भून करके मैंने इसका ड्राई पैक बना दिया। ड्राई या सेमी सॉलिड, पानी जितना कम रहेगा शेल्फ लाइफ उतनी अच्छी होगी। सो, एक सेमी सॉलिड पैक बना दिया। मैं आपको ये कह रहा हूँ कि ये जो एक है 25 ग्राम का पैक, आप लेट्स से आपको आलू परवल की सब्जी बनानी है या आलू गोभी की सब्जी बनानी है, तो आपने आलू काटा, गोभी काटा, थोड़ा तेल डाला, उसको भून लिया आपने, उसमें ये वाला पैकेट डाला, पानी डाला, दो टमाटर डाले, उसको पकाया and done. How easy is that, how convenient it is. पहले क्या होता था, पचास साल पहले एक सील बट्टा होता था घरों पे, सील बट्टे पे मसाला पीसता था रोज का रोज, फ्रेश स्पाइसेस होते थे इंडिया में पचास साल पहले। वहाँ से इकोनॉमी मूव की ड्राई मसाले के ऊपर में, हल्दी का अलग पैकेट आता है, सब्जी मसाला का अलग पैकेट आता है। सो इंडिविजुअल मसाले भी है, मसालों का ब्लेंड भी है। अब ये जो मसालों का ब्लेंड है, इसके एक लेवल ऊपर आ गया मार्केट। मार्केट में क्या अब क्या आ गया, मैगी भुने मसाले। बट ये जो मैगी भुना मसाला है ना, this is developed by a company called Nestle. ये जो कंपनी है दैट्स अ मल्टीनेशनल कंपनी, इनको इंडियन टेस्ट समझने में समय लगेगा, उसी लिए ये नहीं चल रहा मार्केट में। बट Restaurant के अंदर ग्रेवी बेस पे ही सारा काम होता है। आप दाल मखनी दस Restaurant में खाओ, दस में आठ में एक ही टेस्ट लगेगा आपको।
आप बटर चिकन दस अलग अलग Restaurant में खाओ, दस में से छह का सेम टेस्ट होगा, क्योंकि ग्रेवी मिक्स सेम यूज हो रही है। मखनी ग्रेवी रेडीमेड आ रही है, ब्राउन ग्रेवी रेडीमेड आ रही है, रेड ग्रेवी रेडीमेड आ रही है, ग्रीन ग्रेवी रेडीमेड आ रही है। रेस्टोरेंट्स यूज कर रहे हैं आज के डेट में, तो कल को घर में भी यूज होगा वो। दिक्कत क्या है, वो एक किलो का पैक आता है, एक किलो का पैक Restaurant यूज कर सकते हैं, घर वाले नहीं यूज करेंगे। घर में यूज करना है तो 25 ग्राम का पैक चाहिए, 50 ग्राम का पैक चाहिए, छोटे छोटे पाउच चाहिए। क्या आपको Business दिखता है इसमें? ये अगर Business दिखता है तो इसको करने में आपको करना क्या है? एक बार में 10 किलो ग्रेवी मिक्स बनाना है। 10 किलो ग्रेवी मिक्स बनाया, वो 50-50 ग्राम का पैक बना तो कितना, 200 पैकेट हो गया। बेचना कहाँ है? आपके घर से 2 किलोमीटर के रेडियस में, दैट्स इट. पूरा शहर भी नहीं, 2 किलोमीटर के रेडियस में 200 ग्रेवी मिक्स आपका बिक जाएगा आसानी से। यहां से शुरू कीजिए आप, धीरे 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 फिर इसको आगे बढ़ाइए। जितने आपके स्नैक्स category हैं, रोस्टेड हो, फ्राइड हो, सैंड रोस्टेड स्नैक्स का चलन आजकल काफी हो गया है, क्योंकि ऑयल्ड और फ्राइड स्नैक्स हम लोग, हमें लगता है कि हेल्थ के लिए अच्छा नहीं है, रोस्टेड स्नैक्स हेल्थ के लिए ज्यादा अच्छा है। स्टार्ट समथिंग। ये रोज नहीं करना है आपको, एक बार बैच में बनाओगे आप, उसका पैकेट बनेगा, वो पैकेट खत्म हो जाएगा, फिर दूसरा बैच बनाओगे। सो ये है जहां आप महीने में 2 दिन लगा करके, हफ्ते में 1 दिन लगा करके Business कर सकते हो। सैटरडे संडे बहुत सारे ऑफिसेज में छुट्टी होती है, संडे बहुत सारे बिजनेसेस बंद होते हैं, टाइम है आपके पास, हफ्ते में 1 दिन तो मैनेज कर लोगे, महीने में 2 दिन मैनेज कर लोगे आप। आपके लिए ये अपॉर्चुनिटी है। इसमें आपको क्या चाहिए, यहां पे आपको क्या देखना है, यहां पे आपको थोड़ी और ज्यादा चीजें देखनी पड़ेंगी। यहां पे आपको देखना पड़ेगा आपका प्रोडक्ट रेंज, आपकी खुद की अब ई कॉमर्स की वेबसाइट चाहिए। ई कॉमर्स की वेबसाइट नहीं तो शॉपिफाई वेबसाइट, वो नहीं तो कम से कम अमेजॉन फ्लिपकार्ट पे बेचना शुरू करें। हमें कहीं ना कहीं एक इंटरनेट प्लेटफॉर्म पे आना पड़ेगा इस Business को करने के लिए। पैकेजिंग में दम होना चाहिए। यहां पे जो मेरा पहले वाले Business में पैकेजिंग था, ये वो पैकेजिंग नहीं है। अब मैं यहां पे बात कर रहा हूं प्लास्टिक की नहीं, एक डिफरेंट लेवल ऑफ पॉलीमर की, जो अल्ट्रावायलेट रेज को रोकता है, जो मॉइस्चर को रोकता है, जो हीट को रोकता है, जिसके अंदर आप एक साल की शेल्फ लाइफ दे सकते हो, छह महीने की शेल्फ लाइफ दे सकते हो। ट्रस्ट मी, ऐसे पैकेजिंग होते हैं, ऐसे ऐसी टेक्निक्स हैं जहां आप फूड को 25 साल की शेल्फ लाइफ दे सकते हो। एक बार घुसो तो सही, सब कुछ मिलेगा इसके अंदर।
शेल्फ लाइफ स्टेबलाइजेशन, ये एक मेजर चैलेंज है आपका, ये आपको इंश्योर करना पड़ेगा। इसके बाद आपको थोड़े लैब टेस्ट कराने पड़ते हैं ताकि वो जो न्यूट्रिशनल इंफॉर्मेशन होता है ना, कितना कार्बोहाइड्रेट, कितना प्रोटीन, कितना फैट, ये सब जो आपको लेबल पे डालना पड़ता है, that is mandated by law, तो वो लीगल रिक्वायरमेंट है, तो उसके लिए आपको लैब टेस्ट और वो सब कराने पड़ते हैं। शेल्फ लाइफ आपकी तीन महीने है या छह महीने है, ये लैब में टेस्ट होता है, तो इसमें वो लैब टेस्ट रिपोर्ट्स वगैरह आपको लगते हैं। तो ये इस एरिया में थोड़ा घुसना पड़ेगा और इसके अलावा मार्केटिंग में थोड़ा डिटेल में जाना पड़ेगा आपको। एक अलग से लीड जनरेशन सिस्टम होगा आपका, एक ऑर्डर बुकिंग फुलफिलमेंट सिस्टम होगा, थोड़े नेक्स्ट लेवल वाले ब्रांडिंग विजुअल्स ये सब होंगे आपके। अभी आपको इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे, गूगल पे एड्स चलाना पड़ेगा, तो ये सारी चीजें आपको करनी पड़ेंगी अगर इसमें घुसना है तो। ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, लेकिन थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड तो है, लेकिन अगर चल गया, अगर आपने इसको क्रैक कर लिया, अगर आपने ये फॉर्मूला डिकोड कर लिया, आप सौ करोड़ की भी कंपनी बन सकते हो। एक प्रोडक्ट है नटेला, ऐसी कोई डेजर्ट की शॉप नहीं है पूरे वर्ल्ड में जिसमें वो प्रोडक्ट यूज नहीं होता हो। ये शुरू किया था एक फैमिली ने, उस फैमिली की रेसिपी है और ये कुछ तो बात है इस रेसिपी में जो बड़ी बड़ी कंपनीज, जो कंपनी हॉर्लिक्स बनाती है स्मिथ क्लाइन बीशम, जो कंपनी चॉकलेट सिरप बनाती है हर्शीज, ये सारी कंपनीज भी इस फॉर्मूला को, इस रेसिपी को नहीं क्रैक कर पाई हैं। और आज के डेट में पूरे वर्ल्ड का जो हेजलनट प्रोडक्शन है उसका 22% ये कंपनी अकेली कंज्यूम करती है। वो हेजलनट लगता है नटेला में। एक ही प्रोडक्ट था उस कंपनी का, नटेला, वर्ल्ड वाइड किंग है उसके। सो, अगर आपके पास कोई एक छोटी भी रेसिपी है, एक चटनी की लाजवाब रेसिपी है, एक सॉस बनाने की रेसिपी, या आपके अचार में वो बात है जो सब तारीफ करते हैं, मोनेटाइज कीजिए, बड़ा बनाइए, बहुत स्कोप है मार्केट में। मार्केट में बहुत सारे कस्टमर्स हैं जो आपका सामान लेने को तैयार है। एक बार थोड़ा ढंग से शुरुआत कीजिए, सीखिए कैसे करते हैं इसको। इसको करने के लिए आपकी टॉप थ्री स्किल्स क्या चाहिए? हमने पहले वाले में देखा, जो सबसे पहला Business था Make Now Sell Now में, वहां पे बहुत ज्यादा नहीं चाहिए, आपकी पर्सनालिटी अच्छी होनी चाहिए। जो सेकंड वाली category थी वहां पे आपकी पर्सनालिटी के साथ साथ थोड़ा थोड़ा सिस्टम का भी नॉलेज होना चाहिए। जो ये category है यहां पे थोड़े अलग से स्किल्स चाहिए आपको। यहां पे क्या चाहिए? पैकेजिंग चाहिए।
पैकेजिंग मैं कह रहा हूं क्योंकि ये जो पैकेजिंग है ये बाकियों से अलग है। ये सिंपल प्लास्टिक पैकिंग या सिंपल ये जो मैं यानी एक अच्छा ग्राफिक्स लगा के स्टिकर लगा देता हूं वो नहीं है ये। इसका मटेरियल अलग है, इसकी पैकेजिंग टेक्नोलॉजी अलग होती है, क्योंकि इसकी शेल्फ लाइफ बिल्कुल अलग है। यहाँ तीन महीने, छह महीने, एक साल वाली शेल्फ लाइफ है। तो इसमें पैकेजिंग पे आपको सबसे ज्यादा ध्यान देना पड़ता है, वो क्रैक करना पड़ता है। इसमें आप डील कर रहे हो स्ट्रेंजर्स के साथ में। अगर आप ई कॉमर्स पे आ गए, अगर आप अमेज़न पे हो, शॉपिफाई पे हो, आपकी खुद की ई कॉमर्स की साइट है, तो यहाँ सबसे ज्यादा क्रिटिकल है आपके कस्टमर रिव्यूज। और कुछ भी काम नहीं करेगा। आपको लोग जानते होंगे आपके शहर में, आपके मोहल्ले में, आपके रेसिडेंस से लेटर से पांच किलोमीटर का रेडियस। बट ये जो प्रोडक्ट है ये आप पैन इंडिया प्लेटफॉर्म पे काम कर रहे हो। पैन इंडिया में लोग कैसे जानेंगे आपको? पैन इंडिया में लोग जानेंगे जब आपके कस्टमर रिव्यूज होंगे वैसे। तो आपको यहाँ पे कस्टमर रिव्यूज मदद करेंगे Business को स्टैब्लिश करने में। अब आप देखो ये जो तीन स्किल्स मैंने दिखाई ना, product packaging, customer reviews and digital marketing skills, ये बिल्कुल अलग है बाकियों से। सो, इस Business में घुसना है तो आपको इन तीन चीजों पे ध्यान देना है। Make Now Sell Today में घुसना है तो अलग चीजों पे ध्यान देना है। सो लेट्स जस्ट रिकैप। सिर्फ हम लोग Business स्किल्स को देखते हैं कि टॉप थ्री स्किल्स आपको चाहिए क्या। टॉप थ्री स्किल्स तीनों category में हमारी अलग अलग है। अगर हम लोग Make Now Sell Now की बात कर रहे हैं तो यहाँ बेसिकली आपकी पर्सनालिटी है सब कुछ। आप अच्छे हो, आपकी पर्सनालिटी अच्छी है, सब अच्छा चलेगा, Business चल जाएगा, बहुत ज्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं है, आप आराम से कमाओगे। जो दूसरी category है Make Now Sell Today, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे थोड़ा तो आपका स्किल है क्योंकि प्रोडक्ट स्ट्रेंथ चाहिए, बट थोड़ा टेक्नोलॉजी भी है, थोड़ा सिस्टम भी है। ये जो तीसरी category है ये टिपिकल वो फूड प्रोसेसिंग वाली category आ गई। फूड प्रोसेसिंग नाम नहीं ले रहा हूं मैं क्योंकि फूड प्रोसेसिंग कहती है हमें लगता है कोई फैक्ट्री होगी, एक बड़ा सा सेटअप होगा, कुछ होगा, कुछ भी नहीं होता वैसा। आप घर से शुरू कर सकते हो, पार्ट टाइम है ना, पार्ट टाइम शुरू करो, चल जाए, अच्छा चलने लगे तो फुल टाइम आ जाओ। अभी तो आप शुरुआत कर रहे हो, शुरुआत कर रहे हो तो यहाँ पे आपको क्या चाहिए, यहाँ पे चाहिए आपकी पैकेजिंग स्किल, यहाँ चाहिए कस्टमर रिव्यूज, यहाँ चाहिए आपको डिजिटल मार्केटिंग स्किल्स। ये स्किल्स बिल्कुल अलग है बाकियों की तुलना में। सो ये आपको ध्यान में रखना है जब भी आप part time business opportunity की बात करते हैं तब।
टोटल किसी ने किया था कितनी अपॉर्चुनिटीज हैं? Precisely 32। टोटल 32 अपॉर्चुनिटीज हैं जिसकी बात मैंने आपसे की, जिसके बारे में मैंने आपको बताया। उम्मीद है इसमें कई सारी जानकारी ऐसी होगी जो आपको पसंद आई होगी, जो आपको इसमें करने जैसी दिखती होगी। बहुत ज्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं लगता, दिमाग लगता है, क्योंकि कोई भी बिजनेस करने से पहले सबसे पहले आपका माइंडसेट सही होना चाहिए। इफ यू आर कमिटेड, अगर आप कर रहे हैं, अगर आपको लगता है कि ये काम करना ही चाहिए, तभी आप ये काम आगे करेंगे, तभी आप सक्सेसफुल भी होंगे उसमें। तो सबसे पहले तो आपको खुद का माइंड मेकअप करना है। 80% केसेस में क्या होता है, माइंड मेकअप ही नहीं होता। हम सोचते हैं करेंगे, पर हम लोग करते नहीं है। कुछ ना कुछ आ जाता है, कुछ ना कुछ हम लोगों के दिमाग में आ जाता है, कोई इमरजेंसी आ जाती है, कोई दूसरा काम आ जाता है, शुरुआत नहीं करते हैं हम लोग। मेरा सिंपल कहना है आपसे, आप शुरू कीजिए। आपको जो आइडिया समझ में आता है आप उसको लेके चलिए, पार्ट टाइम लेके चलिए, महीने में एक दिन लेके चलिए, साल में दो महीने लेके चलिए, पर कुछ शुरू कीजिए, क्योंकि आपके जैसे हजारों लोग शुरू कर रहे हैं हर महीने। आप नहीं करेंगे तो ऐसा नहीं है मार्केट खाली रहेगा, कोई और शुरू करेगा। तो आपके दिमाग में अगर आइडिया है तो आप इसको आगे बढ़ाइए, शुरू कीजिए। That's all I am saying.